नमस्कार दोस्तों, INDIA Alliance के अंदर जबरदस्त सर फुटावल शुरू हो चुकी है। नीतीश कुमार का एक बयान और INDIA Alliance के अंदर जबरदस्त कलह शुरू हो गई है। दरअसल सारा मसला है पीएम पद की दावेदारी। नीतीश कुमार हर हाल में चाहते थे कि ये दावेदारी उनको ही मिल जाए, लेकिन कांग्रेस का रुख उनके खिलाफ हो गया। अभी देखिए, बिहार में जैसे ही कांग्रेस के लोगों ने कहा कि बिहार के मंत्रिमंडल का विस्तार कर दीजिए, हमारे विधायकों को भी बिहार में मंत्री बना दीजिए नीतीश कुमार जी, तो नीतीश कुमार जी साफ इंकार करते नजर आए। उन्होंने कहा अभी कोई मंत्रिमंडल विस्तार बिहार में नहीं होगा। तो कांग्रेस नीतीश कुमार के इस रवैये से एकदम खफा हो गई है, गुस्से से लाल हो चुकी है। और नीतीश कुमार के इस रवैये के बाद ये भी चर्चाएं तेज हो गई हैं कि क्या INDIA Alliance को खुद नीतीश कुमार अपने हाथ से बर्बाद कर देंगे। दरअसल नीतीश कुमार हर हाल में एक दावेदारी चाहते हैं, एक दावेदारी ना सही तो कम से कम एक आश्वासन चाहते हैं INDIA Alliance के नेताओं से कि जरूरत पड़ने पर आपको भी पीएम कैंडिडेट हम बना सकते हैं। लेकिन पूरे INDIA Alliance में एक चींटी भी नहीं है जो नीतीश कुमार के साथ खड़ी हो, जो ये कहे कि ठीक है जरूरत पड़ी तो आपको पीएम कैंडिडेट बनवा देंगे। यहां तक कि जो उनके बड़े भाई कह सकते हैं lalu yadav, वो भी साफ-साफ राहुल गांधी के पक्ष में नजर आते हैं। तो ऐसे में नीतीश कुमार अंदर ही अंदर बुरी तरह से परेशान हो चुके हैं, नाराज हो चुके हैं, टूट चुके हैं। तो ऐसे में अगर नीतीश कुमार ही टूट जाएंगे, हिल जाएंगे, तो आप समझिए कि INDIA Alliance किस कदर बिखर जाएगा, किस कदर बर्बाद हो जाएगा। अब पीएम कैंडिडेट की दावेदारी के कई दावेदार हैं, लेकिन सबसे बड़े दावेदार यहां पर राहुल गांधी नजर आ रहे हैं। नीतीश कुमार नहीं चाहते हैं कि राहुल गांधी दावेदार बने। वजह साफ है, नीतीश कुमार ये मानते हैं, नीतीश कुमार की पार्टी भी ये मानती है कि जितना अनुभव राजनीति में नीतीश कुमार को है, जितना अनुभव mamata banerjee को है, जितना अनुभव केजरीवाल को है, उतना अनुभव राहुल गांधी को नहीं है। क्योंकि नीतीश कुमार केंद्र में मंत्री रहे, सत्रह साल तक बिहार के मुख्यमंत्री रहे और ऐसे में उनको दावेदारी ना देना उनकी बेइज्जती करना है। यानी जो अगुवाई करने वाला नेता है उसको ही सबसे पीछे लाइन में खड़ा कर दिया गया है। तो इसलिए INDIया Alliance के अंदर ये सारी सिर फुटावल शुरू हो चुकी है। अब राहुल गांधी चूंकि आते हैं ऐसे परिवार से, गांधी परिवार से, जो बिना कुछ किए भी सत्ता की रेस में सबसे आगे नजर आते हैं, तो ये बात नीतीश कुमार को कहीं ना कहीं खटक रही है और अंदर ही अंदर कचोट रही है। अब देखिए, जितने भी राज्य हैं जहां पर विधानसभा चुनाव है वहां राहुल गांधी खूब रैलियां कर रहे हैं। अब चाहे संसद के अंदर की बात हो, चाहे लोकसभा के अंदर की बात हो, हर मसले पर वो जिस तरह से नरेंद्र मोदी सरकार को घेर रहे हैं, लाइमलाइट में बने हुए हैं, तो ऐसा लग रहा है कि राहुल गांधी ही सीधे नरेंद्र मोदी से मैदान जंग में मुकाबला करेंगे। तो महागठबंधन में, INDIA Alliance में अघोषित पीएम कैंडिडेट अभी से राहुल गांधी बन चुके हैं और ये नीतीश कुमार को बिल्कुल भी बर्दाश्त के काबिल नहीं है। mamata banerjee भी अभी तो चुपचाप हैं, खामोश हैं, ज़्यादा कुछ नहीं बोल रही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं दावेदारी वो भी चाहती हैं कि उनको पीएम का कैंडिडेट बनाया जाए। पीएम कैंडिडेट अगर एक महिला बनेगी तो कुछ अलग बदलाव लेकर आएगी देश में, ऐसा मानती हैं mamata banerjee. देखिए, केजरीवाल ऐसे तो कह चुके हैं कि उनको कोई दिलचस्पी नहीं है पीएम बनने में और ना ही इसकी दावेदारी में, लेकिन केजरीवाल भी जानते हैं कि अगर उनको राष्ट्रीय राजनीति करनी है, अगर उनको केंद्र की राजनीति करनी है, अगर उनको modi से मुकाबला करना है तो उनको इस रेस में शामिल होना पड़ेगा, उनको पीएम पद की दावेदारी के लिए आगे आना पड़ेगा। तो पहले तो उन्होंने ये सारी बातें खुले मंच से बोल दी कि हमें नहीं चाहिए कोई दावेदारी, हमको नहीं बनना है पीएम, क्योंकि सारे विपक्ष को साथ लाने की बात थी। लेकिन अब जब सब ये लोग साथ आ चुके हैं तो इनके अरमान बाहर निकल रहे हैं। जी हाँ, केजरीवाल के भी निकल रहे हैं, mamata banerjee के भी निकल रहे हैं और नीतीश कुमार के अरमान तो इस कदर बाहर निकल रहे हैं कि अब फूट की तस्वीर INDIA Alliance के अंदर साफ हो रही है। अब देखिए, समय बेहद कम बचा है, सितंबर का महीना है और अगले साल चुनाव है। अगर मान लीजिए गलती से भी इसी साल दिसंबर तक लोकसभा के चुनाव हो जाते हैं तो INDIA Alliance आपको टुकड़ों में बिखरी हुई नजर आएगी, क्योंकि पीएम पद की दावेदारी सबसे बड़ी वजह बनेगी इस अलायंस में टूट की। कुल मिलाकर हमने सारे पॉइंट आपके सामने रख दिए हैं। अब आपको भी बताना है कि इन बातों में कितना दम है, क्या जो चर्चाएं हवा में चल रही हैं क्या धरातल पर भी इतनी गहरी हैं, और अगर ये फूट हो जाती है तो कितना मुश्किल हो जाएगा विपक्ष के नेताओं का modi के सामने खड़ा होना। इस खास बातचीत में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पेज को फॉलो कीजिए। नमस्कार।